संगीत की दुनिया के सुपरस्टार बन चुके हैं arijit singh। जिस गाने को दे दी आवाज़ उसका हिट होना तय है। arijit singh को सिर्फ आज की जनरेशन पसंद नहीं करती, वो तो रफ़ी और किशोर के फैंस को भी अपना मुरीद बना चुके हैं। देखा जाए तो आज के दौर के सबसे बड़े गायक हैं अरिजीत। फिलहाल अरिजीत का क्रेज कुछ ऐसा ही है जैसा कभी किशोर कुमार और रफ़ी का हुआ करता था। arijit singh का जन्म पश्चिम बंगाल के मुर्शिदाबाद में हुआ है। उनके पिता पंजाबी और उनकी माँ बंगाली है। उनके संगीत की शुरुआती ट्रेनिंग उनके घर से हुई। माँ ने अरिजीत को गाना सिखाया। अरिजीत ने संगीत की क्लासिकल ट्रेनिंग ले रखी है। arijit singh ने साल 2005 में टीवी रियलिटी शो के जरिए अपनी पहचान बनाई। कई सिंगिंग शोज में अरिजीत ने लिया हिस्सा और यहीं से उनके लिए खुले Bollywood के दरवाजे। अरिजीत ने असिस्टेंट म्यूजिक प्रोग्रामर के तौर पर शंकर एहसान लॉय, विशाल शेखर और मिथुन के साथ काम किया, लेकिन उनके लिए गायकी के दरवाजे खोले प्रीतम ने। साल 2011 में अरिजीत ने फिल्म मर्डर 2 के गाने गाए। प्रीतम ने अरिजीत को कई फिल्मों में गाने का मौका दिया और अरिजीत ने हर मौके को एक यादगार गीत बना दिया। अरिजीत ने जब संगीत की बुलंदी को छुआ तो उसी दौरान वो अपनी पहली पत्नी से तलाक और दूसरी शादी को लेकर भी चर्चा में रहे। सितंबर 2013 में arijit singh को गिरफ्तार भी किया गया जब उन्होंने एक पत्रकार से बदसलूकी की क्योंकि उसने सिंह से उनके तलाक के बारे में पूछ लिया। arijit singh ने अपनी बचपन की दोस्त कोयल रॉय से 20 जनवरी 2014 को पश्चिम बंगाल के तारापीठ मंदिर में शादी की। उन्होंने इस खबर की पुष्टि खुद सोशल नेटवर्किंग साइट पर शादी की फोटो डालने के साथ की। यह उनकी दूसरी शादी थी। इससे पहले वो एक रियलिटी शो में ही उनके को कंटेस्टेंट के साथ शादी कर चुके थे। अरिजीत की वाइफ कोयल पहले से ही शादीशुदा थी। वैवाहिक जीवन में प्रॉब्लम के चलते कोयल ने पहले पति से तलाक लेकर अरिजीत से शादी कर ली। कोयल रॉय की पहली शादी से एक बेटा भी है। खास बात यह है कि उनका बेटा अरिजीत के काफ़ी करीब है। अब अरिजीत एक और बेटे के पिता बन चुके हैं। arijit singh की पर्सनल लाइफ अब पूरी तरह सेट है, तो वहीं प्रोफेशनल ज़िंदगी में फ़िलहाल उनकी गायकी को, उनकी आवाज़ को, उनके टैलेंट को मुकाबला देने वाला दूर दूर तक कोई नहीं। संगीत की दुनिया में उनकी बादशाहत कायम हो चुकी है।